आज का हमारा टॉपिक है how to use ChatGPT to write creative newsletters. तो अगर आप भी Creative Newsletters लिखना चाहते हैं, कोई कंटेंट जनरेट करना चाहते हैं, तो आप यूज कर सकते हैं ChatGPT का, जो कि एक AI डेवलपर है। तो मान लीजिए आपने गूगल शीट्स की रो में कुछ टाइटल ऐड करें, तो सबसे पहले तो हम उस टाइटल से एक जनरेट करेंगे कंटेंट ChatGPT की मदद से, और सेम जनरेटेड कंटेंट को हम सेव कर देंगे हमारे गूगल डॉक्यूमेंट में। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, इन तीनों एप्लीकेशंस के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके, जिसमें हमारा ट्रिगर होगा गूगल शीट में कोई नई रो ऐड होना, हमारी फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन होगी ChatGPT की मदद से कंटेंट जनरेट हो जाना, और हमारी सेकंड एक्शन एप्लीकेशन होगी गूगल डॉक्यूमेंट में ऑटोमेटिकली एक डॉक्यूमेंट क्रिएट हो जाना। तो आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे कि कैसे मैं पूरा ऑटोमेशन बना रहा हूँ।
जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है मेरी गूगल शीट जिसको मैंने नाम दिया है ChatGPT का। अब हम चाहते हैं कि जब भी इस गूगल शीट में मैं कोई टाइटल ऐड करूँ तो ऑटोमेटिकली ये कंटेंट जनरेट हो जाए ChatGPT की मदद से, जो कि एक AI डेवलपर है, और सेम जनरेटेड कंटेंट को हम सेव करना चाहते हैं गूगल डॉक्यूमेंट में। तो इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से इन तीनों एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन बिल्ड करके, कि जैसे ही गूगल शीट में आप कोई टाइटल ऐड करेंगे तो सबसे पहले तो एक कंटेंट होगा जनरेट ChatGPT की मदद से, और सेम जनरेटेड कंटेंट सेव हो जाएगा गूगल डॉक्यूमेंट्स में। तो चलते हैं न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूज़र हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूज़र हैं तो क्लिक करें साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज़ करना है Pabbly Connect का, क्योंकि आज हमको एक कनेक्शन बिल्ड करना है तीन एप्लीकेशंस के बीच में, इसलिए हम यूज़ करेंगे Pabbly Connect का। क्लिक करेंगे एक्सेस now पे। एक्सेस now पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है क्रिएट वर्कफ्लो पे। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करते ही आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा, जहां हमें इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मैं इसे नाम दूंगा create creative content using ChatGPT। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। क्लिक करूंगा मैं क्रिएट पे, और अब क्रिएट पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होंगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज़। इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो हमारा पूरा ऑटोमेशन है वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होता है। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन क्या होगी? आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी गूगल शीट। गूगल शीट में इस पर्टिकुलर रो में जैसे ही मैं कोई टाइटल ऐड करूं तो मैं चाहता हूं कि ऑटोमेटिकली उस पर कंटेंट हो जाए जनरेट, इसलिए यहाँ से मैंने चूज करूंगा अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन जो कि है गूगल शीट। और ट्रिगर इवेंट पे हमको सिलेक्ट करना है न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो, मतलब इस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट में जैसे ही मैं कोई नई रो ऐड करूँ तो ऑटोमेटिकली हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर रन करने लग जाए, इसलिए यहाँ पे मैंने चूज करा है trigger event. Trigger event choose करते ही हमको यहाँ पे दिया है एक वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना। ये एज अ ब्रिज की तरह करता है एक्ट।
तो आज ही हमारी मदद करेगा गूगल शीट और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करने में। इसका मतलब गूगल शीट में जैसे ही मैं कोई डेटा एंटर करूँ तो इस वेबहुक यूआरएल की मदद से वो पूरा डेटा Pabbly Connect के पास हो जाए कैप्चर। देखिए यहाँ पे हमको सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि कैसे हमें इस वेबहुक यूआरएल का यूज़ करना है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कि इस वेबहुक यूआरएल का यूज़ हमको कैसे करना है। ये वेबहुक यूआरएल हमको ऐसा करना है कॉपी, जाना है हमको हमारी गूगल शीट पे। अब मान लीजिए इस गूगल शीट में मैं जैसे कोई डेटा एंटर करता हूँ तो वो डेटा मैं चाहता हूँ कि Pabbly Connect के पास ऑटोमेटिकली कैप्चर हो जाए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ऐड करते हैं कुछ डेटा। तो देखिए यहाँ पे मैंने टाइटल ऐड कर दिया है, well begin is half done, and prompt मतलब कमांड में मैंने दिया है ऐसे, मतलब इस पर्टिकुलर टाइटल पे मैं एक ऐसे लिखवाना चाहता हूँ ChatGPT की मदद से। तो यहाँ पे मैंने दो कॉलम बनाए थे इस गूगल शीट में, एक टाइटल और एक प्रॉम्प्ट। तो टाइटल मैंने ऐड कर दिया है और प्रॉम्प्ट भी मैंने कर दिया है ऐड। अब हम चाहते हैं कि जब भी इस गूगल शीट में कोई भी रो में मैं कोई डेटा एंटर करूँ तो वो Pabbly Connect के पास ऑटोमेटिकली हो जाए कैप्चर। तो उसके लिए हमको जाना है एक्सटेंशंस पे, क्लिक करना है एडॉन्स पे, फिर जाना है हमको गेट एडॉन्स पे। गेट एडॉन्स पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होगा गूगल वर्क स्पेस मार्केट प्लेस। यहाँ पे हमको सर्च करना है Pabbly Connect वेबहुक्स। तो सर्च करेंगे Pabbly Connect वेबहुक्स। देखिए ये Pabbly Connect वेबहुक्स आपको अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है। ये मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल है, इसलिए मैं आपको आगे की प्रोसेस बताता हूँ। ये आपको अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है, तभी आपका जो गूगल शीट का पूरा डेटा है वो Pabbly Connect के पास होगा कैप्चर। इसको करेंगे हम बंद। अब जैसे ही आप एक्सटेंशंस पे क्लिक करेंगे तो Pabbly Connect वेबहुक्स आपको यहाँ पे बटन पे शो होने लगेगा। इनिशियल सेटअप पे आपको क्लिक करना है। इनिशियल सेटअप पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होगी ये विंडो। यहाँ पे हमसे मांग रहा है webhook URL and trigger column. तो जैसा कि आपको याद होगा Pabbly Connect पे हमको एक वेबहुक यूआरएल मिला था, यही वेबहुक यूआरएल हमको यहाँ से करना है कॉपी, जाना है हमारी गूगल शीट पे, इसको कर देना है यहाँ पे हमको पेस्ट। फिर आता है हमारा ट्रिगर कॉलम। तो ट्रिगर कॉलम होता है हमारी इस गूगल शीट का, स्प्रेडशीट का लास्ट अपडेटेड कॉलम। तो इस पर्टिकुलर गूगल शीट का जो लास्ट अपडेटेड कॉलम है वो है कॉलम बी। कॉलम बी के बाद कोई भी कॉलम में मैंने कोई डेटा एंटर नहीं करा है, इसलिए जो हमारा ट्रिगर कॉलम होगा वो होगा कॉलम बी। अब जैसे ही मैं सेंड टेस्ट पे क्लिक करूंगा तो देखिए इस पर्टिकुलर जो रो का डेटा है वो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। क्लिक करते हैं सेंड टेस्ट पे। देखिए यहाँ पे लिखा रहा है test data send successfully. Click करेंगे हम सबमिट पे और इसको कर दूंगा मैं बंद। तो देखिए इस पर्टिकुलर रो का डेटा ऑटोमेटिकली Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर वेबहुक यूआरएल की मदद से। इसके बाद हमको एक स्टेप और करनी है, हमको वापस क्लिक करना है एक्सटेंशंस पे, Pabbly Connect वेबहुक्स पे और सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन आपको जरूर करना है टिक। इसका मतलब अब आप जब भी कोई भी रो में कोई टाइटल ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली उस रो का जो डेटा है वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। इसलिए सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन हमको जरूर करना है टिक। अब चलते हैं Pabbly Connect पे और वहाँ पे हम चेक करते हैं क्या इस रो का डेटा Pabbly Connect के पास कैप्चर हुआ है या नहीं। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे इंस्टेंटली हमको एक एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। ट्रिगर कॉलम था हमारा कॉलम बी, टाइटल था हमारा well being is half done, spreadsheet का नाम था ChatGPT और कमांड में हमने दिया था ऐसे ऑन। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने गूगल शीट और Pabbly Connect के बीच में कैसा कनेक्शन बिल्ड कर दिया है कि जैसे आप गूगल शीट में कोई नई रो ऐड करेंगे तो उस रो का जो डेटा है वो Pabbly Connect के पास ऑटोमेटिकली हो जाएगा कैप्चर। अब आती है हमारे सामने एक्शन एप्लीकेशन। तो एक्शन एप्लीकेशन में हमको क्या करना है, एक्शन एप्लीकेशन में हमको यूज़ करना है ChatGPT, क्योंकि ये जो टाइटल हमको मिला था यहाँ पे, इस टाइटल पे हमको जनरेट करना है कंटेंट। तो एक्शन एप्लीकेशन में हम चूज़ करेंगे ChatGPT और ChatGPT की मदद से जनरेट करेंगे हमें कंटेंट। तो एक्शन एप्लीकेशन में चूज़ करा मैंने ChatGPT।
एक्शन इवेंट पे हमको सिलेक्ट करना है आस्क ChatGPT. क्लिक करूँगा मैं कनेक्ट पे और अब ChatGPT के अकाउंट को हमको कनेक्ट करना है Pabbly Connect से। जाना है हमको ऐड न्यू कनेक्शन पे और ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करते ही हमसे मांग रहा है यहाँ पे टोकन। तो अब आप सोच रहे होंगे कि हमको टोकन कहाँ से मिलेगा। तो देखिए जो हाइपर लिंक यहाँ पे दिया है इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ से हम जनरेट करेंगे एक नई सीक्रेट की। क्लिक करेंगे हम क्रिएट न्यू सीक्रेट की पे, इसको देंगे एक नाम। तो मान लीजिए मैं इसको नाम देता हूँ टेस्ट। क्लिक करूँगा मैं क्रिएट सीक्रेट की पे, ये सीक्रेट की हम यहाँ से करेंगे कॉपी, जाएंगे Pabbly Connect पे और इसको कर देंगे हम यहाँ पे पेस्ट। अब जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करूँगा तो देखिए जो हमारा ChatGPT का अकाउंट है वो Pabbly Connect से यहाँ पे हो चुका है कनेक्ट। अकाउंट कनेक्ट होते ही यहाँ पे हमसे पूछेगा select AI model and prompt. तो AI मॉडल आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, हम सिलेक्ट करेंगे AI मॉडल 0301। फिर यहाँ पे हमको देनी है कमांड। प्रॉम्प्ट का मतलब होता है कमांड। तो आज हम ChatGPT से क्या करवाना चाहते हैं, आज हम ChatGPT से कंटेंट जनरेट कराना चाहते हैं एक पर्टिकुलर टॉपिक पे। तो ये हमको यहाँ पे करना है फिर। तो इसमें हम यूज़ करेंगे मैपिंग का। अब मैपिंग का मतलब क्या होता है, मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था उसका यूज़ हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। तो यहाँ मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। अब जैसे इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा रहा है insert data from previous step. तो गूगल शीट जो कि हमारी प्रीवियस स्टेप थी, जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, वो आपको यहाँ पे शो हो रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप, आप देखेंगे जो भी रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था वो आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। तो प्रॉम्प्ट हम सबसे पहले देंगे ऐसे ऑन और फिर यहाँ पे मैप कर देंगे हमारा टाइटल। तो मैं दूंगा space well being is half done. तो देखिए ये दोनों डेटा यहाँ पे मैंने कर दिया है मैप। आप ऐसे की जगह कोई और भी यहाँ पे प्रॉम्प्ट ऐड कर सकते हैं। लाइक गूगल शीट में आप ऐसे की जगह यहाँ पे शॉर्ट पैराग्राफ भी लिख सकते हैं, आप कोई डॉक्यूमेंट भी लिख सकते हैं, आप कोई ईमेल भी लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कमांड में दिया है ऐसे, क्योंकि मैं इस पर्टिकुलर टॉपिक पे ऐसे जनरेट करना चाहता हूँ। चलते हैं Pabbly Connect पे। अब देखिए जैसे ही मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा ऑटोमेटिकली इस पर्टिकुलर टाइटल पे एक ऐसे हो जाएगा जनरेट। अब मैं आपको बताता हूँ मैपिंग यहाँ पे मैंने क्यों की है। मैपिंग यहाँ पे मैंने इसलिए की है क्योंकि जब भी ये वर्कफ्लो रन करेगा तो ये जो डेटा यहाँ पे मैंने मैप किया है ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसका मतलब गूगल शीट में आप जैसे कोई नया टाइटल ऐड करेंगे, कोई नई कमांड ऐड करेंगे, तो जो भी डेटा आप यहाँ पे एंटर करेंगे वो ऑटोमेटिकली आके यहाँ पे हो जाएगा अपडेट। इसलिए मैपिंग करना होता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी। अगर हम ये डेटा मैनुअली टाइप करते तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक। क्लिक करते हैं save and send test request पे और वेट करते हैं एपीआई रिस्पॉन्स का। तो देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स मिल चुका है। इस पर्टिकुलर टाइटल पे एक ऐसे हो चुका है जनरेट। मॉडल का नाम था हमारा ChatGPT 0301 और ये है हमारा कंटेंट। तो देखिए ये है इस टाइटल पे एक पर्टिकुलर पूरा एक ऐसे जनरेट हो चुका है। अब हम क्या चाहते हैं, अब हम ये चाहते हैं कि ये इस ऐसे को, ये जो पूरा ऐसे यहाँ पे हमने जनरेट किया है ChatGPT की मदद से, इस जनरेटेड कंटेंट को हम सेव करना चाहते हैं गूगल डॉक्यूमेंट में। तो वापस इस प्लस बटन पे क्लिक करेंगे और एक गूगल डॉक्यूमेंट क्रिएट करेंगे। तो इस बार एप्लीकेशन में हमको चूज करना है गूगल डॉक्स और एक्शन इवेंट में हम सेलेक्ट करेंगे create a blank document. Click करूंगा मैं कनेक्ट पे, ऐड न्यू कनेक्शन क्लिक करना है, फिर हमको साइन इन विद गूगल। यहाँ से मैं चूज़ कर लूँगा अपना अकाउंट और फिर देनी है हमको एक्सेस Pabbly Connect को गूगल डॉक से कनेक्ट करने के लिए। तो देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। फिर आता हमारा डॉक्यूमेंट नेम। जैसे ही हमारा गूगल डॉक का अकाउंट Pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट हुआ है, ये हमसे पूछ रहा है डॉक्यूमेंट नेम, मतलब हमको एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है जिसमें कि हमको ये जनरेटेड कंटेंट करना है सेव। तो सबसे पहले इस डॉक्यूमेंट को हमको एक नाम देना है, तो मैं इसे नाम देता हूँ ऐसे कंटेंट। अब जैसे ही मैं save and send test request के बटन पर क्लिक करूंगा, आप देखेंगे गूगल डॉक्यूमेंट में ऑटोमेटिकली एक डॉक्यूमेंट क्रिएट हो जाएगा, वो भी इस नाम से। तो क्लिक करते हैं save and send test request पे। तो देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। ये था हमारा टाइटल ऐसे कंटेंट। तो एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट गूगल डॉक्यूमेंट में ऑटोमेटिकली क्रिएट हो चुका होगा। अब स्क्रॉल डाउन करते हैं हम एकदम नीचे, तो देखिए ये है हमारे डॉक्यूमेंट की आईडी। ये डॉक्यूमेंट आईडी से एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिकली क्रिएट हो चुका होगा गूगल डॉक्यूमेंट पे। अब हमको क्या करना है, अब हमको ये करना है कि जो डॉक्यूमेंट हमने क्रिएट किया है इसमें हमको पेस्ट करना है ये पूरा ईमेल कंटेंट, ये जो ऐसे हमने जनरेट किया था ChatGPT की मदद से। तो वापस स्क्रॉल डाउन करेंगे हम नीचे, प्लस बटन पर क्लिक करेंगे और चूज एप्लीकेशन में फिर से सिलेक्ट करेंगे गूगल डॉक्यूमेंट। और इस बार एक्शन इवेंट पे हमको सिलेक्ट करना है append a paragraph to a document, क्योंकि ये जो पैराग्राफ हमने जनरेट किया था ChatGPT की मदद से, इसको हमको अपेंड करना है इस पर्टिकुलर गूगल डॉक्यूमेंट में। क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे, सिलेक्ट रखूंगा एग्जिस्टिंग कनेक्शन, क्योंकि गूगल डॉक्यूमेंट का अकाउंट हमने Pabbly Connect से पहले ही कनेक्ट कर दिया है। क्लिक करूंगा मैं सेव पे और देखिए हमारा गूगल डॉक्यूमेंट का अकाउंट ऑटोमेटिकली Pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। तो डॉक्यूमेंट का नाम था ऐसे कंटेंट और यहाँ पे हमको मैप करना है इंसर्टेड टेक्स्ट, मतलब इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में हमको क्या पेस्ट करना है। तो जैसे कि आपको याद होगा ChatGPT से जो हमने ऐसे क्रिएट किया था उस पर्टिकुलर टॉपिक पे, वही कंटेंट हमको यहाँ पे करना है मैप। तो देखिए जैसे ही इस ब्लैंक फील्ड पे मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पे आपको तीन स्टेप दिख रही होगी। गूगल शीट जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, ChatGPT जो कि हमारी फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन थी, और थर्ड एक्शन एप्लीकेशन थी हमारी गूगल डॉक्यूमेंट जिसमें हमने क्रिएट किया था ब्लैंक डॉक्यूमेंट। तो सेकंड एप्लीकेशन ChatGPT पे हमने जनरेट किया था एक ऐसे उस पर्टिकुलर टॉपिक पे। तो जैसे इसका ड्रॉप डाउन पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमको एक मैसेज कंटेंट दिख रहा होगा, ये हम यहाँ पे कर देंगे मैप। अब जैसे ही मैं save and send test request के बटन पर क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे गूगल डॉक्यूमेंट में इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में ऑटोमेटिकली ये पूरा डेटा जाके हो जाएगा एंटर। क्लिक करते हैं हम save and send test request पे। तो देखिए यहाँ पे हमको इंस्टेंटली एक एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। इसका मतलब गूगल डॉक्यूमेंट में ऑटोमेटिकली एक डॉक्यूमेंट क्रिएट हो चुका होगा, वो भी इस पर्टिकुलर ऐसे के साथ। तो चलते हैं गूगल डॉक्यूमेंट के अकाउंट पे और देखिए ऐसे कंटेंट के नाम से यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट क्रिएट हो चुका है हमारे गूगल डॉक्यूमेंट के अकाउंट पे। इसको करते हैं हम ओपन। तो देखिए ये जो पूरा ऐसे हमने जनरेट किया था ChatGPT की मदद से, वो आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने क्रिएट किया था Pabbly Connect की मदद से वो वर्क कर रहा है। सिंपली फोर स्टेप में हमने पूरा ऑटोमेशन बना लिया था, जिसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी गूगल शीट, हमारी फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन थी ChatGPT, हमारी थर्ड एक्शन एप्लीकेशन थी गूगल डॉक्यूमेंट्स। तो देखिए फोर स्टेप हमने पूरा ऑटोमेशन क्रिएट कर लिया था। गूगल शीट में जैसे ही आपको टाइटल ऐड करेंगे तो ChatGPT की मदद से सबसे पहले उस पर जनरेट होगा एक content and same generated content को हमने सेव कर दिया गूगल डॉक्यूमेंट्स में। और ये जो पूरा ऑटोमेशन हमने क्रिएट किया था ये वर्क करेगा इंस्टेंटली। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहाँ भी इसे बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.